हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत वेलकम। तो पेरेंट्स, बच्चों, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं English practice book class one की पेज नंबर 7। तो इसमें हमें ये कंसेप्ट्स दिया हुआ है this एंड that का। ये डिटेल में दिस कहाँ लगता है, दैट कहाँ लगता है, आप मेरे चैनल पर जाके रिवीजन वर्कशीट्स प्लेलिस्ट में इसकी डिटेल्ड मैंने वीडियो डाली हुई है, इसका कंसेप्ट बताया हुआ है और इसकी वर्कशीट्स भी डाली है, जहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा दिस कहाँ लगाया जाता है और दैट कहाँ लगाया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को ध्यान से देखें। ये एक बॉय है और ये एक ट्री है। डैश इज़ अ ट्री। अब बॉय ने ट्री के बारे में बताना है, ठीक है, तो वो क्या लगाएगा, दिस की दैट। और यहाँ पे वो एक्शन भी कर रहा है कि जो ट्री है उससे काफ़ी दूर है, तो यहाँ पे हमारा लगेगा दैट। जहाँ कोई चीज़ बहुत दूर हो, ऑब्जेक्ट हमारा दूर हो, वहाँ हम क्या यूज़ करते हैं, दैट। और जहाँ हमारा ऑब्जेक्ट नियर हो, वो चीज़ जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं वो हमारी पा-, हमारे पास हो, तो तब हम लगाएंगे दिस। यहाँ पे हम लगाएंगे बच्चों दैट। तो यहाँ पे लिखते हैं that, T H A T, that is a tree. Next picture में बॉय के पास क्या है, टेबल, और बॉय इसको, अ, टच कर रहा है, इसकी तरफ इशारा कर रहा है। डैश इज़ अ टेबल, तो यहाँ आएगा हमारा this, this is a table. यहाँ लिखेंगे T H I S, this is a table. यहाँ एक गर्ल है और यहाँ क्या रखा हुआ है, जग। जग तो उसके पूरे पास ही है, तो उसको टच भी कर रही है और उसकी तरफ इशारा कर रही है। तो क्या लिखेंगे, दिस यूज़ होगा कि दैट? सोचो, यहाँ यूज़ होगा this, T H I S, this is a jug. यहाँ चेयर और ये boy, that is a chair. वो चेयर बॉय से कितनी दूर है, तो दैट आएगा, T H A T, that, that is a chair. Girl, girl ने क्या पकड़ा हुआ है, पेन पकड़ा है। Dash is a pen, this, T H I S, this is a pen. यहाँ पे बॉय है और स्पैरो है, दूर है काफ़ी, तो बॉय स्पैरो की तरफ इशारा कर रहा है। That is a sparrow. यहाँ पे क्या लिखेंगे, दैट.
T H A T, that is a sparrow. Next यहाँ पे हम करते हैं now see the picture and frame a sentence using this और दैट. अब हमने एक सेंटेंस बनाना है जिसमें this लगाना है और देखना है कौन से सेंटेंस पे this लगेगा और कौन से सेंटेंस पे दैट लगेगा। तो नंबर वन डाल लेते हैं, हम यहाँ पे करते हैं, ये हमारा फर्स्ट सेंटेंस, हमें हाउस दिया हुआ है, ये क्या हमें दिया है? हाउस। क्या बोलेंगे? तो चलिए लिखते हैं, this is a house, this is a house. हमारा this भी यूज़ हो गया क्योंकि वो हाउस पास था। सेकंड सेंटेंस क्या दिया हुआ है? बॉय है और यहाँ पे काइट है, काइट उसके दूर है, पास नहीं है, तो क्या बनेगा? That, that is a kite, that is a kite. Third number पे एक गर्ल है और यहाँ पे क्या है, टू हिल्स दिखाए गए हैं, ठीक है। माउंटेन्स भी लिख सकते हैं, हिल्स भी लिख सकते हैं। हिल्स थोड़ा इजी होता है फर्स्ट के बच्चों के लिए लिखना, स्पेलिंग में मिस्टेक नहीं होती। तो हम यहाँ पे लगाएंगे, वो इशारा कर रही है वो चीज़ दूर है, दैट। थर्ड नंबर पे हम लिखेंगे that is a hill. Number four, ये हमें बॉय दिया गया है और यहाँ पे कैट दी गई है, ठीक है। बॉय के पास ही कैट है तो उसके यहाँ पे क्या लगेगा? This, this is a cat, this is a cat. Next हमें बॉय दिया गया है और क्लाउड्स दिखाए गए हैं, वन क्लाउड दिखाया गया है, क्लाउड दूर है, तो हम यहाँ पे दैट यूज़ करेंगे। दूर है ना cloud, that is a cloud, बादल। क्लाउड किसे कहते हैं? बादल। सिक्स्थ हमारे पास है बॉय दिया हुआ है और साथ में हमें यहाँ पे जीप दी गई है, तो ये इसके पास ही है, इशारा कर रहा है वो चीज़ इसके पास है, तो हम क्या यूज़ करेंगे? We will use this, this is a jeep. बच्चों, दैट और दिस के पूरे कंसेप्ट को समझने के लिए आपको मेरी वीडियो कौन सी वाली देखनी है, दिस और दैट, जिससे आपको पूरा कंसेप्ट अच्छी तरह से हो जाएगा क्लियर। पहले वो देखना, फिर आप इसके खुद सेंटेंसेस बनाना, आपको पूरी तरह अच्छी ये कंसेप्ट्स अंडरस्टैंड कर जाओगे आप, ठीक है। और जिसने अभी तक लाइक नहीं किया, फटाफट से लाइक कर दो आगे से अच्छी अच्छी और इंटरेस्टिंग सी वीडियोस देखने के लिए। तो अगर आपको ये भी वीडियो मेरी अच्छी लगी है तो please like, share and subscribe my channel. Till then, bye bye.